Asalam alaikum students, class 6 science chapter 7 solutions and suspensions, ये उसका सेकंड पार्ट है, ठीक है। Dilute and concentrated solutions. Concentrated solution, if the ratio of solute, अगर सॉल्यूट का ratio to solvent is high, solvent के रेशियो से बढ़ जाए, solution is called concentrated solution. उस सॉल्यूशन को हम क्या कहेंगे? कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन। अब एक मिसाल ले लेते हैं कि एक कप पानी का ले लिया हमने, ठीक है, वही पानी जितना ही कप हमने शक्कर का ले लिया, ठीक है, और उसे उन दोनों को हम हमने मिक्स कर दिया, एक सॉल्यूशन बना लिया। तो उसमें हमने क्या किया, पानी की सॉल्यूशन, सॉरी, पानी जो है, पानी जो है वो इसमें क्या है, सॉल्वेंट है। सॉल्यूट क्या हुआ, चीनी, क्योंकि चीनी को डिसॉल्व होना है पानी में, ठीक है। हमने तो एक जितना रेशो लिया, बट पानी वही एक कप रहे, मतलब कि सॉल्वेंट जो है वो एक ही कप रहे, और हम दो कप डालेंगे चीनी के उसमें, तो जब वो चीनी उसमें घुल जाएगी तो वो थिक सॉल्यूशन बन जाएगा, ठीक है। एक होता है डाइल्यूटेड, जिस जो एक्वस, ज़्यादा एक्वस होता है, एक होता है कंसंट्रेटेड। ये वो कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन बन जाएगा क्योंकि वो थिक बन जाएगा। पानी का एक कप और चीनी के दो कप जब हम गैस पर चढ़ाकर उस चीनी को उसमें घोल देंगे तो वो एक थिक सॉल्यूशन बन जाएगा। हम उस थिक सॉल्यूशन को बोलते हैं कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन, ठीक है। आप एक, एक बार फिर से सुन लें। सॉल्यूट जो है अगर वो सॉल्वेंट के रेशियो से बढ़ जाए, अगर हम सॉल्वेंट ले रहे हैं, कोई भी सॉल्वेंट, ज़रूर नहीं कि पानी हो, सॉल्वेंट कोई भी एक्वस, एक्वस का ही कोई भी चीज़ हो जाए, हो गई, जैसे, जैसे कि लिक्विड फॉर्म में कोई चीज़ हो गई, ठीक है, तो वो एक कप हमने ले लिया, सही, और दो कप चीनी के हमने उसमें घोल दिए, वो क्या बन जाएगा, थिक सॉल्यूशन बन जाएगा। तो हम उसे कहेंगे कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन। सिंपल वर्ड्स में सॉल्यूट जो है वो अगर उसका रेशो डबल हो जाए या डबल से ही कम हो जाए बट उस सॉल्वेंट से बढ़ जाए तो हम उसे कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन कहेंगे, सही। और आगे dilute सॉल्यूशन, हम वही मिसाल लेते हैं। अगर हम एक कप पानी का ले लें और उसमें आधा कप चीनी का डाल दें, मतलब कि चीनी का सॉल्यूट का रेशो कम हो गया और सॉल्वेंट पानी का रेशो आधा कप बढ़ गया, तो उस, उस सॉल्यूशन को हम कहेंगे dilute सॉल्यूशन। वो थिक नहीं बनेगा बल्कि वो, अ, सॉल्वेंट जो है वो बढ़ जाएगा। इसमें क्या था, सॉल्यूट जो है वो बढ़ जाता है, सॉल्वेंट कम हो जाता है। सॉल्वेंट का रेशो कम हो गया, परसेंटेज कम हो गई इसकी सॉल्यूशन में, और सॉल्यूट की परसेंटेज जो है वो बढ़ जाए, अ, बढ़ जाएगी, तो हम उसे कहेंगे dilute, सॉरी कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन। और dilute सॉल्यूशन में इसका उलट होता है। इसमें क्या होगा, सॉल्वेंट जो है वो बढ़ जाएगा सॉल्यूट से, उसे हम कहेंगे dilute सॉल्यूशन। अगर आपने सॉल्यूशन, अ, अगर आपको सॉल्यूशन और सॉल्वेंट और सॉल्यूट समझ नहीं आ रहे तो मेरी पिछली वीडियो आप देख सकते हैं, मैंने उसमें समझा दिया है कि सॉल्यूट क्या है, सॉल्यूशन क्या है और सॉल्वेंट क्या है। और इसकी आप डेफिनेशन देख लें, if the ratio of solute to solvent is low the solution is called dilute solution. यहाँ पर इसकी ये डेफिनेशन, डेफिनेशन उलट है। If the ratio of solute, यहाँ पर भी है, if the ratio of solute to solvent to solvent is high, अगर सॉल्यूट बढ़ गया तो वो कहलाएगा कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन। और इसमें अगर सॉल्यूट कम हो गया तो वो कहलाएगा dilute सॉल्यूशन। अगर सॉल्यूशन में सॉल्यूट कम हो गया तो, अगर सॉल्यूशन में सॉल्यूट कम हो गया सॉल्वेंट से, सॉरी हाई हो गया सॉल्वेंट से, तो हम कहेंगे कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन। अगर इसमें dilute, dilute सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन में अगर सॉल्यूट जो है वो सॉल्वेंट से कम हो जाएगा तो हम उसे कहेंगे dilute solution. Now saturated and unsaturated solutions. Saturated solution, a solution that cannot dissolve any more solute in it at a given temperature is called saturated solution. अब इसको डेफिनेशन को आप समझे, ये क्या बोल रहे हैं, अगर कोई सॉल्यूशन है, ठीक है, अ, वही मिसाल ले लेते हैं, एक कप पानी, ठीक है, that can not dissolve any more. एक कप पानी में हम एक कप चीनी तो घोल सकते हैं, चले डेढ़ कप ही घोल दें, बट एक कप पानी में हम दो या तीन कप चीनी नहीं घोल सकते, वो हमारा सॉल्यूशन ही नहीं रहेगा, तो हम उसे कहेंगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अगर सॉल्वेंट, अ, यहाँ देखिए, अगर a solution that can not dissolve any more solute, अगर वो बहुत ज़्यादा सॉल्यूट खुद में डिजोल्व ना कर पाए कोई भी सॉल्वेंट, उसके दिए हुए टेम्परेचर के हिसाब से, तो हम उसे कहेंगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन। ठीक है, आगे अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब इसमें इसका उलट हो रहा है। A solution that can dissolve more and more solute at given temperature called unsaturated solution. अब यहाँ पर हो रहा था कि एक कप पानी का लिया और उसमें तीन कप चीनी डाले, चीनी डाली और वो चीनी उसमें घुल ना सकी, तो ना घुलने की वजह से हम उसे सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे। जो अपने टेम्परेचर के हिसाब से और अपने डिसॉल्विंग पावर के हिसाब से काम ना कर पाए, उससे ज़्यादा काम ना कर पाए, तो उसे हम सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे। मगर वो खुद, जैसा कि वो खुद, खुद में कोई भी सॉल्वेंट ज़्यादा सॉल्यूट डिसॉल्व ना कर पाए एट ए गिवन टेम्परेचर, जो उसे टेम्परेचर दिया गया है उसके हिसाब से, तो उसे कहेंगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन। और यहाँ पर अगर कोई भी सॉल्वेंट बहुत ज़्यादा जो टेम्परेचर दिया गया है उसके हिसाब से भी ज़्यादा सॉल्यूट जो है वो डिसॉल्व कर ले खुद में, तो उसे हम अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे। अब यहाँ पर मिसाल ले लेते हैं, एक, एक कप पानी का लिया और ऐस, अगर वो अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन में बात हो रही हो तो एक कप पानी का लिया तो हम उसे तीन कप नमक के डालकर उसमें घोल सकते हैं। यहाँ पर ऐसा हुआ, हो रहा था कि एक कप पानी का लेकर हम तीन कप चीनी के उसमें नहीं घोल पाते। ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा, जिसमें हमने गिवन टेम्परेचर जो है हमारा वो टेम्परेचर, टेम्परेचर के हिसाब से हमने उसमें तीन, एक कप पानी में तीन कप नमक के घोल लिए, तो हम उसे कहेंगे अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। इसमें बहुत ज़्यादा सॉल्यूट डिसॉल्व होने की पावर होती है अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन में। Solubility and effect of temperature on solubility. ठीक है, सोल्यूबिलिटी क्या है? Solubility is that maximum quantity of solute which can be dissolved in 100 grams of water at given temperature. अब सॉल्यूट आपको मैंने बताया था कि क्या होता है सॉल्यूट। सॉल्यूट वो चीज़ जो किसी भी सॉल्वेंट में सॉल्यूशन में, सॉल्वेंट बोल लें या सॉल्यूशन बोल लें, <clears throat> किसी भी सॉल्यूशन में डिज़ोल्व हो जाए उसे सॉल्यूट कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर है कि मैक्सिमम क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट, कोई भी सॉल्यूट ले लें, ले लें, उसकी मैक्सिमम क्वांटिटी बनी होती है। अगर वो क्वांटिटी 100 ग्राम्स ऑफ वाटर, पानी के 100 ग्राम्स में अगर वो डिज़ोल्व हो, वो डिज़ोल्व होनी चाहिए, उसे एक कांस्टेंट टेम्परेचर दिया गया होता है उस टेम्परेचर के हिसाब से। ठीक है, ये कांस्टेंट होता है। कोई भी मसलन 30 डिग्री टेम्परेचर हो गया, ठीक है, 100 ग्राम वाटर हो गया, उसमें सॉल्यूट सॉल्यूट की क्वांटिटी दी जाती है, जैसा कि वो क्वांटिटी जो है इस 100 ग्राम्स ऑफ वाटर में डिज़ोल्व होनी होती है एट द गिवन टेम्परेचर, उसे हम बोलते हैं सॉल्युबिलिटी। ठीक है, different solutes have different solubilities at given temperature. जो डिफरेंट मुख्तलिफ तरह के सॉल्यूट्स होते हैं उन्हें मुख्तलिफ तरह के टेम्परेचर्स दिए गए होते हैं उनकी सॉल्युबिलिटी के लिए। Solubility of solute depend on two factors. अब जो सॉल्युबिलिटी है वो दो फैक्टर्स पर, दो चीज़ों पर डिपेंड करती है। वो कौन से हैं? The solute, the temperature of solvent. ठीक है, आगे देखते हैं। Solution and suspension. Solution, solution तो हमने पहले भी पढ़ लिए, चलो देख लेते हैं एक बार फिर। Solution is mixture of two components that are thoroughly mixed and clear. Solution में क्या होता है, जैसे कि एक कप पानी ले लिया, आधा कप नमक या एक चम्मच नमक ले लिया और उस एक कप पानी में हमने वो एक चम्मच नमक का डाल दिया। उसे घोलने के बाद हमें पता नहीं चलता, बाद में देखने के बाद हमें ये पता नहीं चलता कि इसमें कोई चीज़ मिक्स की हुई है। वो अच्छी तरह से थ्रोली मतलब वो अच्छी तरह से उसमें मिक्स हो जाता है नमक जो है, और क्लियर क्लियर हो जाता है। ठीक है, उसे हम बोलते हैं सॉल्यूशन। सस्पेंशन में क्या होता है? Suspension, suspension is mixture in which solute particles are larger and remain suspended in the solvent. अब हमने पानी ले लिया एक कप, उसमें डाल दी सैंड, रेत डाल दी, ठीक है, एक चम्मच रेत डाल दी, उसे, उस सैंड को हमने, वो सैंड जो है यहाँ पर सॉल्यूट कहलाएगी, उसमें वो घोल दी। घोलने के बाद भी वो, वो उसी कप में नीचे पड़ी हुई नज़र आएगी, जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स कहलाते हैं। सही है, वो अगर हमें नीचे पार्टिकल्स नज़र आ रहे हैं उस पानी के अंदर, उस सॉल्यूशन में, तो हम उस सॉल्यूशन को सॉल्यूशन नहीं बोलेंगे। सॉल्यूशन तब बोलेंगे जब वो क्लियर हो जाएगा। जैसे कि नमक की मिसाल दी, उसमें घुल जाता है पानी में, उसे हम सस्पेंशन बोलेंगे। अब आप किसी भी सॉल्यूशन में, अगर वो एक शरबत है, ठीक है, शरबत है, उस शरबत में हमने रेत डाल दी, बेवकूफ़ों की तरह हमने रेत डाल दी, तो वो रेत क्या करेगी, उसमें घुल नहीं जाएगी, नीचे किसी कप में, चाहे गिलास में हो या कप में, नीचे जाकर बैठ जाएगी, वो सस्पेंड हो गई, ठीक है, नीचे जाकर बैठ गई उस सॉल्वेंट में, तो हम उसे कहेंगे सॉल्यूशन। Thank you.